आप देख रहे है धर्म शिक्षा आईए जानते है आज का राशीफल आप सभी को बसंत पंचमी की हारदिक सुपकाम नाए तो डिस्किप्शन में आज के धर्म शिक्षा पंचांग का लिंक दिया हुआ है महाजाकरप आज का पंचांग विस्तार पूरुक जान सकते हैं एक-एक मौर्ट वए में जान सकते हैं आज के संपून राशीफल को बतान पूरा का पूरा राशीफल निर्भड करता है आज गुरू मेस राशी में केतु कन्या राशी में सुक्र मंगल बुद्ध दिनों के साथ मकर राशी में सनी कुम राशी में सूरी के साथ और चंद्रमा राहू के साथ मीन राशी में है मीन राशी में चंद्रमा आज साम के च जिसके फ्लसरूप आज आप किराय के मकान में गर रह रहे हैं तो मकान मालिक के साथ आपके समंद बिगर सकते हैं तो यहां पर आपको साभानी निश्ची तोर पर रखनी चाहिए। किराया आपके सीनियर आपको किसी काम को लेकर आज उकसा सकते हैं धैरी से काम ले यए एक सोची समझी साजिस भी आपके खिलाब हो सकती हैं बात कि वयापार और धनकी तो आज आपको वयापार में हानी का सामना करना पड़ सकता है अगर आप किसी के साथ पार्टनर्सी पर व्यापार करते हैं, तो उनके साथ मिलकर आप अपने व्यापार को lamin ले जा सकते हैं। अगर अच्छी उध्ना बनाएंगे और उस पर अमल भी करेंगे तो आप अपने हानी को lamin बदल सकते हैं। विद्यार्थी की बातकर विद्यार्थियों का मन चंचल रहेगा, पढ़ाई के लावा अन्य चीजों में समय बरबाद ना करें, अपने पढ़ाई पर ध्यान लगावें, सिक्षा के छेत में विद्यार्थियों का दिक्कत का सामना करना पर सकता है, स्वास्त की बातकर आज अच्छा रहने वाला है जीवन साथी को कम समय दे पाएंगे उन्हें समय देने का प्रयास करें उनकी भावनाओं के कदर करें इससे आपके प्रेम समंधों में मिठा सुत्पन होगी प्यार के जहार करने के लिए आज कर दिन अच्छा रहने वाला है आज के दूद या दूद उसका फल आपको अब मिलेगा जिसके कारन आपके आत्मिस्वास में व्यर्धी होगी आज आप कोई भी नया कारी करने के लिए पेरीद भी रहेंगे और इस नए कारी में आपको सफलता भी मिलेगी नए लोगों से मिलना और दोस्ती होना संभव है आपको आज कुछ पारि आपको सफलता मिलेगी आज आपके धैरियों में कमी आ सकती है जिसके कारन आपके कारी पने भी विगर सकते हैं तो अपने धैरी पर नियंतन रखें व्यापार और धन की बात के आज आप अपने बात करने की चमता और काम करने की चमता से अपने व्यापार में विर्धी कर पाएंगे आपकी आए में बढ़ोदरी भी होगी जो जातक नोकरी कर रहें उनके सीनियर अधिकारी उनसे परसन न रहेंगे आज किसी को कर्ज देने से बिलकुल बचें अगर कोई बहुत जोरतमन व्यक्ति ना हो तो उसे पैसे का उधार ना दें क्योंकि ऐसे पैसे आपके दूब सकते हैं। विद्यारथी की बात करें आज कि नच्छा रहने वाला हैं? आज आप अपने पढ़ाई के लिए अनकूल इस्तिति का अनभव करईंगे तो ऐसी इस्तिति का लाव में ज्दा जदा अपनी पढ़ाई पर ध्यान दें। स्वास्ति की बात कर्आएं आज दूसरे से वाद वियात की स्थिति उत्पन हो सकती है लेकिन यह सब होने के बाब जूत आपके रिष्टे मधूर बने रहेंगे जीवन साथी या प्रेमी पेमी का के साथ समय बिताएं इससे आपके प्रेम समंद अच्छे बनेंगे आज किन चांदी के बरतन में खीर सब्सक्राइब साथ कर से अपको सफल्ता की प्राप्ति होगी आपके घर के काडियों में आज आ व्यास्थ। रहेंगे लेकिन संतान के तरब से थोड़ी88 के माहुल भी बन सकता है आज आप आतमी स्वास्थे भरपूर रहेंगे प्रन्तु पिता के स्वास्ति से थखा च स्वास भरपूर होने के कारण आप मानसिक तोर पर मजबूत नजराएंगे जिसका फाइदा आपको भी व्यापार में मिलेगा जुआ तक नोकरी कर रहे हैं उन्हें अपने सहकर्मियों से चुनोती मिल सकती है आज आपके खर्चे भी ज़्यादा हो सकते हैं तो अपने फिजूल खर्चों पर नियंतन जोड़ रखें विद्यार्थी की बातके आज आपके मित्र आपका ध्यान पढ़ाई से भढ़का सकते हैं मुआल फोन में ज़्यादा समय बरबात ना करें अपने पढ़ाई पर ध्यान दें पूराने बीमारी आपको अज परेसान कर सकती है कुछ जातकों को जोरों का दर्द परेसान कर सकता है तो हलका व्यायाम करना आपके लिए अतियुत्तम रहेगा प्रेमसमंद की बादकेट प्रेमसमंदों के लिए आज कि अच्छा रहने वाला है जीवन साथी के साथ आज आप समय बिता पाएंगे साथी आप यह भी जान पाएंगे कि आपका पार्टनर आपसे कितना प्यार करता है आज के दिन उरत की डाल खाएंगे ता आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबरंग फिरोजी रंग लकी नमर आठ रहने वाला है बात कोंगे अब करकरासी की करकरासीम चंद्रमान आज नौवे स्थान में विराजित है जिसके फ्लसुप आज आप अपने बातों को समाज में अच्छे डंग से रख पाएंगे जिसके फ्लसुप आपके चाहने वालों की संख्या में विर्दी भी होगी अगर आप रातनीती से जुरे हुएं तो उसका भरपूर लाब भी आपको मिलेगा आपके संतान का सहीयोग आपको प्राप्त होगा कोई पुराना फसा हुआ रुका हुआ काम आपका पूरा हो सकता है सरकारी कारियों से आपको लाब मिलेगा आज आपको आपके मित्रों का सहीयोग भी प्राप्त होगा आज आप मानसिक सांती का अन्भव करेंगे लेकिन कुछ जातक किसी अग्यात भई से आज परिसान भी रह सकते है व्यापार और धन की बातके चाहेव व्यापार करते हो जॉब करते हो आपके अधिनस्त करमचारियों का सहीयोग आपको प्राप्त होगा किसी करेभी मित्र या सगे समन्धियों की मदद से आपको व्यापार में लाब हो सकता है आज आपके व्यापारिक पर्तिदंदी आपको व्यापार में नुकसान पहुचाने की कोशिस कर सकते हैं लेकिन व्यापार में आपकी स्थिति अच्छी बनी रहेगी जिन जातकों को मकान या गारी की तलास है उनकी तलास पूरी हो सकती है जूरा तक नोकरी कर रहे हैं उनके लिए आज की नच्छा रहने वाला है ओफिस में कोई नई जिमेदारी आपको दी जा सकती है आपके ट्रांसफर होने के योग भी बन रहे हैं विद्यार्थी की बातकर विद्यार्थियों के लिए आज की नच्छा रहने वाला है जो विद्यार्थी परत्योंकता परिच्छा की तैयारी कर रहे हैं उन्हें भी सफलता मिल सकती है स्वास्त की बात करत आज आपका स्वास्त अच्छा रहने वाला है मानसिक सांती का अनभव भी करेंगे प्रेम समंध की बात करत प्रेम समंधों को सुद्रिट बनाने के लिए आज अपने जीवन साथी के साथ समय बिताएं इससे आपको उचा और अपने जीवन साथी को विची ये खाएंगे तापके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग खा की कलर लकी नमर छे रहने वाला है। खास करना चाहिए। खास करके सगे समंधियों से परोशियों से। किनी किनी जातकों को कोई अच्छा दोस्त भी मिल सकता है लेकिन किसी नए पर भरोशा करने से पहले उसकी जांच जोड़ करें। बलकि इसका सामना डटकर करें। आज किसी से पैसे उधार लेने से बिलकुल बचें। आज करज लिएगे पैसे आप जल्दी से चुकान नहीं पाएंगे। जुदा तक नोकरी कर रहें। उनके सहकर्मियों के साथ उनके समन भी गर सकते हैं। आज आपके सहकर्मी, आपके बड़े प्रतितंदी भी सावित हो सकते हैं। इससे बचने के लिए अपने सीनियर के सामने अपने आपको अच्छे से परजेंट करें। आज आपके खर्चों में भी विर्दी होगी। विद्यार्थी की बात करें। तो विद्यार्थियों के लिए आज करें सामाने रहने वाला हैं। अपने समय को बरबात करने से बचें। समय का एक एक पल महतपूर्ण है। उस पल का लाब जो उठावें। अभी अपना ध्यान सिर्फ परसिव अपने पढ़ाई पड़ी लगावें। स्वास्त की बात करें। आज आपका स्वास्त अच्छा रहने वाल है। लेकिन आपका अपने स्वास्त का ध्यान रखना चाहिए। तले, भूने और मसाईदार खानों से दूर रहना चाहिए। प्रेम समंद की बात के जीवन साथी से हलकी नोग जोग के बाद अच्छे समंद भी बनेंगे। आपको कोई पार्टनर भी आज मिल सकता है लेकिन पार्टनर का चुनाओ करने में साब्धानी बर दें। प्यार के जहार करने साथ बचे हैं। आज के इन गुर अपने खाद बदात में सामिल करेंगे तो आपके लिए सुब रहेगा। आपके लिए आज का सुब रंग हरारंग लकी नमर तीन रहने वाला है। बात करेंगे अप कन्यारासी की। कन्यारासी में चंतरमा आज साथमी अस्थान में विराजित है। जिसके प्रसुब आज आप अपनी बातों को समाज में मजबूती के साथ रख पाएंगे। आपके बच्चों के साथ आपका समय अच्छा बीतेगा। कई माइनों में आज आज अगर आपको जीवन का कोई बड़ा फैसला लेना हो तो किसी अनभवी लोगों की सलाह जोड़ लें। आपके मन में आज कोई नाकारत्मक विचार आ सकते हैं। जिससे आपका कारी भी प्रभावित हो सकता है। आज आपकी बोली गई बातों को आपके प्रतितंद्यो द्वारा तोर मोर का पेस किया जा सकता है तो कुछ भी बोलते समिछ साब्धानी बढ़ते हैं। किनी-किनी जातकों के उनके पिता के साथ समन्द भीगर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको साब्धानी निश्ची तरपर बढ़तनी चाहिए। आज अगर घर से अपने बड़ समान व्यापारियों के बीच आपकी परतिष्ठा बढ़ेगी। आवश्चता होने पर आपके भाई बहनों से आपको आर्थिक मदद भी मिल सकती है। नोकरी करने वाई जातकों के लिए भी आज की अच्छा रहने वाला है। आफिस में सहकरिमी और सीनियर के बीच आपका समान बढ़ेगा। बात करेंगे विद्यार्थी की आपको आज लक्ष की प्राप्ति के लिए ज्यादा मेहनत करने की आवश्चता है। ज्यादा मेहनत करेंगे तो ही आपको सफलता की प्राप्ती होगी। तो मेहनत में किसी प्रकार की कोई कमी बिल्कुल न रखें। स्व पानी पीते हैं पड़िए सूनरा रंग लखी नम्मर रहेगा साथ भात करें तुलारासी की तुलारासीम चंद्रमा 6 स्थान में वि्राजित हैं जिसके प्रसब आज आज आपके कारियों के धिकता रहेगी कारिष्षित में परिवरतन का मन भी आपको होथ हो सकता है आज आप अपनी वानी की मधूरता से बहुत सारी कारियों को लिप्टा सकते हैं अगर आप अपनी वानी पे अंकुस नहीं लगाएंगे तो बहुत सारी लोगों के आकरोस का सामना आपको करना पर सकता है सासन और सत्ता के लोगों से कुछ सहयोग आपको मिल सकता है आपके पडिवार की परतिष्ठा बढ़ेगी अगर कुछ नया काड़ी आरम करना चाहते हैं तो उसमें कुछ समस्या उत्पन हो सकती है मन में किसी प्रकार की चिंताभी रह सकती है व्यापार और धन की बात करें तो अगर कहीं आपके पैसे बकाया हैं तो वहाँ से पैसे वसूली की पूरी संभावना बन रही है, पिछले कर्ज को आप चुका पाएंगे, व्यापार में अगर कुछ लंबे समय से दिक्कतें चली आ रही है, तो उसे खत्म करना अब आती आवस्यक हो गया है, वरना इसे बहुत ज़्यादा हानी का सामना करना पर सकता है, विद्यार्थी की बात करत आज आपका मन पढ़ाई में लगेगा, लेकिन सफलता की प्राप्ति के लिए आपको और भी ज़्यादा महनत करने की जुरत है, तो महनत में किसी प्रकार की कोई कमें बिल्कुल न रखें, स्वास्त की बात के जिन जात्कों को जोनो का दर्द ये गठिया से समंधित समस्या रहती है, उन्हें थोरे परिसानी का सामना करना पर सकता है, आज आपको तुनावपूर्ण वातावरन में रहने की सला बिल्कुल भी नहीं दी जा रही है, प्रेम समंध की बात के आज आज आपका पारिवारिक जीवन सुख में रहेगा, जीवन साथी को समय दें और उसे समझें, इससे आपके प्रेम समंध में नई उर्जा का संचार भी होगा, लेकिन प्रेम समंधों में सोच समझ का आगे बर है, किसी तीसरे व्यक्ति की वज़े से आपके प्रेम समंधों में दरार रुदपन ना होने दें, आज के निगा गेहुं से बनी विच्शिया खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा, आपके लिए आज का सुब रंग ब्राउन कर लगिन नमर चार रहने वाल है, बात केंगे विच्ची क्रासिकी, विच्ची क्रासिम चंद्रमा पांच में इस्थान में विराजित है, जिसके फ्रसुप आज आपको कई परकार के परिशानियों से मुक्ति मिल सकती है, कलात्मक कारियों में आपके रुची बढ़ेगी, आपके व्यक्तित्में साकारत्मक बदलाव आ सकता है, आज अपनी माता के साथ कुस्स्र में जोरू बिताएं और उनकी मन इस्थित्य को समझें, इससे आपको असी मन की सांती प्राप्त होगी, यदि आप साधी सुदा हैं, तो आपके सोसुलाल पक्से से किसी के साथ वाद वाद हो सकते हैं, तो यहाँ पर आपको साधनी बढ़तनी चाहिए, आज आप अपने बच्चों की परहाई को लेकर चिंतित रह सकते हैं, इसके लिए आपको अपने बच्चों की परहाई में रुची समझनी होगी, बच्चों को उनके केरियर के परती प्रेरीद भी करें, व्यापार और धन की बात करें, तो व्यापारियों के लिए आज की अच्चा रहने वाला है, आपके आत्मिस्वास में बढ़ती होगी, जिसका फाइदा आपको भी व्यापार में मिलेगा, आज केसी जोरत्मन्द ब्रेक्तिय को धन का धान जोरू करें, नोकरी करने वाले जातकों के लिए भी आज की अच्चा रहने वाला है, नोकरी में परिवारतन करने का मन भी आपका हो सकता है, कुछ जातकों को सट्टे बाजी वगर ऐसे, आज लाव भी हो सकता है, विद्यार्थी की बातकेद विद्यार्थियों का मन जंचल रहेगा अपने आपको सोशल मीडिया और मुगाल फोन से थोर दूर रखें अब आपको अपने केरियर के परती सचेथ हो जाना चाहिए स्वास्त की बातकेद आज आपको किसी प्रकार के चिंता रह सकती है आपके जहर के सोच रहे तो यह समय आपके लिए अच्छा सावित हो सकता है आज किन हरी सब्जियां खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबरंग हरारंग लकी नमर छे रहने वाला है बात करेंगे अब धनु वासिकी धनु वासिम चंद्रमा चौथे स्थान में आज विराजित हैं जिसके फ्रसुप आज आप अपनी बातें किसी पर थोपने की कोशिस ना करें आपको यहां से नुकसान हो सकता है आपके दोस्तों के साथ अच्छे समन बना के रखने का आपको प्रियास करना चाहिए उनसे लराई जहरे की संभावना बन रही है सांती से गर काम लेंगे तो आपके बहुत सारे कारी बन भी सकते हैं अपने लगन और आत्मिस्वास से आप अपने कारियों को बहतर धंग से कर पाएंगे जुदा तक मीडिया से जुरे हुए हैं उनके लिए आज के नच्छा रहने वाला है व्यापार और धन की बातकेट आज आप अपने साहस और प्राक्रम के बल पर अपने कारी छेत्र में स्तिती को सुधार सकते हैं आपका आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा यस और किरती में वर्धी होगी आपके व्यापार में तेजी देखने को मिलेगा अपने काम पर फोकस रहें इससे आपको फायदा होगा नोकरी करने वाल जातकों के अपने सीनियर अधिकारियों से आज मतभेद भर सकते हैं तो यहाँ पर आपको साभधाने निश्ची तोर पर रखनी चाहिए अपने फिजूल खर्चों पर नियंतर रखना चाहिए विद्यार्थी की बातकेद विद्यार्थियों के लिए आज के दिन सिक्षा के छेत्र में सुब फलों की प्राप्ती होगी तो डटकर बेहनत करें स्वास्त की बातकेद जिन जातकों को जोरों का दर दिया गठिया से समंदि समस्या रहती है उन्हें आज परेशानी का सामना करना पर सकता है आज आपका ब्लड पेर्शर नॉर्मल रहेगा व्यायाम करें योग करें इससे आपको स्वास्त में फायता होगा प्रेम समंद की बातकेद आज आज आपके जीवन साथी के साथ किसी दूसरे के वज़ा से मतभेद उत्पन हो सकते हैं कुछ भी ऐसा सोचने से पहले बातों को गहराई से जोर जाने आज के इन मसूर की डाल खाएंगे तब के लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुबरंग के सरिया रांग लगी नमर आठ रहने वाला है बात केंगे मकर रासी की मकर रासीम चंद्रमा तीसे स्थान में विराजी थे जिसके फ्रसुप आज आज आपको आपके छोटे भाई बहनों का सहयोग प्राप्त होगा आपके जोट्मान भक्ति की मदद जरूर करें इसे आपको जीवन में फाइदा होगा आपके पिता या उच्चेद्यकारियों का सहयोग आपको प्राप्त होगा सामाजी कारियों में आपके रुची बनी रहेगी मन में नेने वुचाराएंगे इन विचारों को सहेच कर अपने जीवन में आगे बढ़ें स्वाधिष्ट भोजन का अनन्द ठापाएंगे परिवार के साथ किसी धार्मिक यात्रा पे जाने के या धार्मिक कारी करने के अवसर प्राप्त हो सकते हैं आज किसी गलत फ्यामिक के कारण आपके और आपके प्रिये जनों के बीच लराई हो सकती है तो यहाँ पर साथानी भी बढ़ते हैं व्यापार औधन की बात के तो आज आपके केरियर में सफलता की प्राप्ती होगी आज आप अपने विरोधियों पर विजय प्राप्त कर पाएंगे आर्थिक मामलों में सफलता की प्राप्ती होगी परिवार के किसी वक्ति साबको धनलाब भी हो सकता है जो आतक नोकरी करते हैं उनको आफिस में ऐसे लोगों से साब्धान रहना चाहिए जो उनके दोस्तों हैं लेकिन उनकी चवी विकारने की कोशिस करते रहते हैं विद्यार्थि की बात के विद्यार्थियों के लिए आज के मिलादा रहने वाला है परहाई से आपका मन भटक सकता है ऐसे हमें अपने लक्ष का ध्यान करेंगे तो आपको फायदा होगा स्वास्त की बात के तो आज आपका स्वास्त अच्छा रहने वाला है चुस्ती और फूर्ती का अनभव करेंगे लेकिन आपको मौसमी बिवारियों सा सचेत भी रहना चाहिए मोसमी विवारिया किनी किनी जातकों को परेशान कर सकती है प्रेम समन्द की बात के तो आज आप जीवन साथी के साथ समय बिताएं इससे आपको और आपके जीवन साथी को दोनों को अच्छा महसूस होगा आज के इन्चांदी के बरतन में भूजन करेंगे तब के लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब्रम गुलावी रंग लकी नमर दो रहने वाला है बात करेंगे कुमरासी की कुमरासी मिचंदरमा दूसरे स्थान में विराजित हैं जिसके प्रसुब आज आपका मन आत्मी स्वास से भरपूर रहेगा लेकिन मन में नकारत्मक विचार भी आ सकते हैं छोटी मोटी परेशानिया आएंगी उन परेशानियों पर विजह प्राप्त करने की कोशिस करें कुछ नई विचार आपके लिए फायदे मन भी साबित हो सकते हैं आज अगर आप किसी की मदद करते हैं तो उसका फायदा आपको भी कहना कही मिलेगा बिना जांच परतालिए किसी व्यविसाय या कानूनी जस्तावेच पर हस्ता अक्षर तो बिल्कुल भी ना करें इससे आप मुस्किलों में आगे चलकर पर सकते हैं व्यापार अधन की बात करें आज आपको व्यापार में लाब होगा व्यापार में जो भी आपके प्रतिजंदी हैं उन पर आप विजय प्राप्ट कर सकते हैं जूरा तक नोकरी कर रहे हैं उनके लिए आज के अच्छा रहने वाला है आपके सीनियर या बॉस आपके कारी से प्रभावित हो सकते हैं लेकिन आपको सलाह दी जाती है कि अपने बॉस के सामने खुद की पैर भी ना करें इससे निगेटी प्रभाव पड़ सकता है विद्यार्थी की बातकेद प्रतिजंदी परिच्छा की तैयारी करने वाली विद्यार्थी अपने दिड इच्छा सकती से लक्ष को प्राप्त कर सकते हैं तो अपने पढ़ाई पर ध्यान दें स्वास्त की बातकेद आज आपको मौसमी विवानियों को लेकर सतरकता रखनी चाहिए आपकी सारेरिक और मांसिक विवानी की जर आज़ा दुख हो सकता आपका व्यायाम करें खुली हवा में टालें आपके स्वास्त के लिए अच्छा रहने वाला है प्रेम समन की बातकेद अपनी बाते हैं अपने जीवन साथी पर थोपने से आज कलह की स्थिति उत्पन हो सकती है अपने जीवन साथी को बड़ावर का अधिकार दें इससे आपके समन मधूर बने रहेंगे आज की इन हरी सब्जियां खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा आपके लिए आज का सुब रंग आसमानी रंग लगी नमर बारा रहने वाला है बात करेंगे मीन लासिकी मीन लासिम चंद्रमा आज पर्थामस्थान में विराजित हैं जिसके फ्रसुब आज आपको आपके दोस्तों का सहयोग प्राप्त होगा आज कोई भी निर्ने भावकता वसनाले ऐसे निर्नेयों से आप परिसानी में पर सकते हैं बेरोजगार जातकों को रोजगार की प्राप्ती होगी आपको आज भागे का साथ भी मिलेगा परिवार के किनी दो सदस्यों के बीच मरमोटाव बढ़ सकता है मगर आज पूरे परिवार के साथ किसी धार्मी कारे के योग भी बन सकते हैं आज आपको आपके सहकर्मियों का सहयोग प्राप्त होगा लेकिन ध्यान रहे वह आपके काम का केड़िट भी लेने का प्रयास करेंगे आज किसी सुनी सुनाई बातों पर आँख मूंद कर भरसा ना करें सचाई को परखें तब ही आगे बढ़ें व्यापारो धन की बात केड़ व्यापारियों को आज कोई भी निर्ण ने बहुती सोच समझ कर लेना चाहिए किसी अचानक साय चुनोतियों का सामन आपको करना पर सकता है तो उसके लिए पहले से ही सचेत रहें अगर कहीं निवेस करने का मन बना रहें तो एक बार अनभवी लोगों की सलाह जोड़ ले कज लेने से बिलकुल बचें विद्यार्थी की बात केड़ आज आपका मन परहाई में लगेगा आप जिस लक्ष की प्राप्ति चाहते हैं उसके लिए अच्छी योजना बना कर करी महनत करें सफलता मिलेगी आपको स्वास्त की बात केड़ आज आपको अपने स्वास्त के परति सजेत रहना चाहिए जिन जातकों को हाई ये लोब्रेट प्रेसर की सिकायत रहती है वह आज अच्छा महसूस करेंगे प्रेम समन की बात के तो आज आपके जीवन साथी के साथ आपकी नोगजों भी हो सकती है बात में सब कुछ ठीक भी हो जाएगा और वह जातक प्रेम समन में कोई भी नया रिस्ता बनाने से पहले आज सामने वाले को जोर पर्खे आज आपके प्रेम समन में किसी परकार की चिंता उत्पन हो सकती है आज किन केला खाएंगे तो आपके लिए सुब रहेगा बारोबच कर पैथिसमेश्ता कर दिन के एक बच कर उनसर्चमेट तक रहने वाला है इस समय में कोई नया कारी करने से बिलकुल बचिये इसमें आपको और सफलताद लग सकती है दिसा सुलाज उत्तरदिसा में है तर दिसा में किसी भी खास प्रियूर्जन से यात्रारम करने से बचना चाहिए। और सुब खाद्याज का धनिया है। धनिया क्या एक दूदाना खाकर भी यात्रारम करेंगे, किसी नई काले को करेंगे, उसमें आपको अपको सफलतात लगेगी। तो अब तो यह थो थाज का संपून रासिभल कल के संपून रासिभल के लिए जूरी रहे है। धर्मसिक्षा के साथ और देखते रहे हैं। धर्मसिक्षा जय माता दिन।